तो किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में आप जिस गेहूँ को देख रहे हैं, है ना, कितना शानदार खड़ा देखो। तो मैं आपको बताऊँगा कि हमने जो है एक एकड़ ज़मीन में 45 किलो पर एकड़ के हिसाब से इसकी बुआई की थी, है ना। तो गेहूँ थोड़ी ज़मीन में थोड़ी खुसक, खुश्की थी, है ना तो जिसकी वजह से बीज जो है ना काफ़ी कम जमा था, है ना। लेकिन हमने इसके अंदर क्या क्या डाला है कौन कौन से माइक्रोन्यूट्रिएंट्स या कौन कौन से Zyme डाले हैं, है ना, मैं आपको वो सब विस्तार से बताऊँगा। आप देखिए कि इसने टिल्लिंग इतनी ज़बरदस्त करी है ना गेहूँ के पौधे ने कि अब नहीं लग रहा कि गेहूँ छीदा होगा, वरना शुरू में हमें ऐसा लग रहा था कि हमें जो है बुआई के बाद भी इसमें बाद में जैसे आप लोग पहले गेहूँ बोते हैं, अगर किसी वजह से छीदा रह जाता तो आपको क्या करना था, छींटा लगाना पड़ता जिससे कि गेहूँ ज़्यादा छीदा ना रहे, है ना। तो ऐसा लग रहा था कि अब हमें जो है इसके अंदर बीज का छिड़काव दोबारा करना पड़ेगा, लेकिन अब हमने इसमें जो Zyme प्रयोग किया है ना तो उस Zyme के डालने के बाद इतनी ज़बरदस्त इस गेहूँ के पौधे ने टिल्लिंग करी है तो हमें जो है अब गेहूँ के छींटे लगाने की इसमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, है ना। ठीक है, आप ये सब देख ही रहे हो इस वीडियो में। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि हमने इस गेहूँ में कौन-कौन से माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का यूज़ किया है, कौन-कौन से Zyme हमने इसके अंदर डाले हैं और कितने दिन के गेहूँ में हमने Zyme डाला था, है ना। तो मैं आपको बता दूं, जब ये गेहूँ जो है 21 से 22 दिन का था, हमने पहले इसमें हर्बिसाइड की स्प्रे कराई थी, क्योंकि घासें बहुत ज़्यादा जमी थी, है ना, और घासों को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होता है। और आप भी इस चीज़ का खास तौर पे ध्यान रखें, अगर आपके गेहूँ में घासें ज़्यादा जमी हो तो आप पहले घासों को कंट्रोल करने के लिए हर्बिसाइड का प्रयोग करें, क्योंकि पौधा जो है सही से ग्रोथ तभी कर पाता है जब उसको पूरा स्पेस या खुली जगह मिलती है ना। तो अगर आपने घासें जमी है और घासों को कंट्रोल करे बगैर ही आपने उसमें जिंक Zyme डाला तो उसका जो है क्या होगा कि जो जिंक Zyme आप गेहूं के पौधे को देंगे है ना, तो उसका गेहूं से ज़्यादा जो असर है वो घासों पे आपको देखने मिलेगा। तो आपको इस चीज़ का मैं आपको बार-बार बता रहा हूँ, ख़ास तौर पे ध्यान रखना है कि आपको अगर घासों की समस्या ज़्यादा है आपके यहाँ जमने की, तो आप पहले घासों को मारें, है ना, या घासों को कंट्रोल करें, उसके बाद ही जो है इसमें जिंक Zyme या कोई भी जो माइक्रोन्यूट्रिएंट आप देना चाहते हैं वो गेहूँ में लगा सकते हैं, है ना। तो हमने क्या किया था इसमें, जब ये गेहूँ तीस दिन का हो गया था, तीस दिन के अंदर हमने इसमें गेहूँ में पाँच किलो ह्यूमिसिल जो कि कोटेवा कंपनी का आता है, और साथ में दस परसेंट वाली माइक्रोन्यूट्रिएंट जिंक डाली थी, है ना, पाँच किलो एकड़ के हिसाब से, है ना। अब आप टिल्लिंग खुद ही देख लो, इसमें कितनी शानदार टिल्लिंग की हुई है ना। अब बहुत से लोग कहते हैं कि भाई, या बहुत से हमारे किसान भाई बोलते हैं कि कैल्शियम डालना है ना, तो कोई दिक्कत नहीं, आप लोग उस चीज़ को भी यूज़ कर सकते हो ना, वो भी बढ़िया है। ऐसा नहीं है कि भाई अगर आप कैल्शियम डालते हो तो उससे जो है पौधा कल्ले नहीं करेगा, पौधा कल्ले करता है उससे भी, है ना। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप ह्यूमिसिल या जिंक ही डालें, आप पहले खाद पे जो है इसमें Zyme प्लस सल्फ़र भी डाल सकते हैं। सल्फ़र का आपको फ़ायदा ये मिलेगा, जैसे अगर आप पानी लगा रहे हैं गेहूँ को, है ना, तो उससे क्या होता है, ज़मीन जो है ना हमारी सख्त हो जाती है, यानी कि टाइट हो जाती है। अब सल्फ़र काम क्या करता है, सल्फ़र जो काम करता है वो ज़मीन को सॉफ्ट करने का काम करता है, जिससे कि होता क्या है कि गेहूं के जो पौधे की जड़ें हैं ना, उनका विकास बहुत तेज़ी से होता है। और जब जड़ें तेज़ी से विकास करती हैं किसी भी पौधे की, तो उसमें कल्ले मारने की, है ना, या शाखाएँ फोड़ने की जो क्षमता है वो कई गुना बढ़ जाती है, क्योंकि अगर पौधा सही से चलेगा खुल करके, है ना, तो कल्ले वो उसको जो है कल्ले मारने में काफ़ी आसानी होती है।
क्योंकि कई बार आपने देखा होगा कि ज़्यादा पानी भरने की वजह से है ना, जब हम लोग पानी देते हैं गेहूँ को तो जहाँ पर ज़मीनें गहरी होती हैं या किसी वजह से पानी ठहर जाता है तो ज़मीन जो है ना बहुत ज़्यादा सख्त हो जाती है ना, जिससे कि पौधा जो है ना काफ़ी पीला पड़ जाता है है ना। अगर आप उसको सही टाइम पे जिंक Zyme नहीं प्रोवाइड कराओगे तो पौधा जो है वो सीधा चलने लगता है ना। हरा तो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप उसको कुछ भी नहीं देंगे ना तो आपसे लेके वो दस से पंद्रह दिन के बाद जो है पौधा हरा हो जाएगा। लेकिन होता क्या है कि वो पौधा कल्ले नहीं कर पाता है ना। मैं आपको बार बार बता दूँ, अगर आपने सही समय पर, ठीक है, यानी कि गेहूँ में जो आपको जो भी देना है वो तीस से चालीस दिन के भीतर ही देना है, क्योंकि अगर आपने चालीस दिन के बाद दिया तो पौधा जो है टिलिंग नहीं करता। क्योंकि मैं आपको फिर बता दूँ कि गेहूँ के पौधे की जो अधिकतम जो उम्र है कल्ले करने की वो तीस से चालीस दिन के भीतर ही होती है। उसके बाद अगर आप उसको कितने भी अच्छे से अच्छा माइक्रोन्यूट्रिएंट दे दें वो टिलिंग नहीं कर पाता, क्योंकि उसकी जो है वो उम्र निकल चुकी होती है कल्ले करने की। उसके बाद सिर्फ वो ग्रोथ में आता है ना, सीधा वो हाइट को प्रोवाइड करेगा और जो है टिलिंग नहीं करेगा। तो इसलिए आपको ये ध्यान रखना है कि आपको जो भी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, जिंक, Zyme या कैल्शियम, सल्फर, पोटाश जो भी डालना है आपको, वो गेहूं में तीस से चालीस दिन के भीतर ही डालना है, ठीक है। जानकारी सही लगी हो तो वीडियो को शेयर करें, जिससे कि और किसान भाई भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें, क्योंकि हमारी हर वीडियो में अधिक से अधिक कोशिश रहती है हमारे किसान भाइयों को अधिक से अधिक जानकारी हो, ठीक है ना। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आगे आने वाली गेहूं की फसल के बारे में आपको नई नई जानकारी मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।